पुराने बर्तनों को किस तरीके से पेंट करें, आज हम देखेंगे। तो सबसे पहले मैंने इनेमल पेंट लिया है, जो लकड़ी के दरवाज़ों पर पेंट करने के लिए यूज़ होता है। वाइट कलर लिया है और उससे मैं पूरी प्लेट के ऊपर कलर कर दूँगी। अच्छे से सूखने के बाद मैंने कुछ और एक्रेलिक कलर लिए हैं और ये सारे ही शेड मिक्स करके मैं इसके ऊपर दोबारा से कलर करूँगी तो इनका शेड बहुत अच्छा आ जाएगा। जैसे ही ये सूख जाते हैं तो हमें प्लेट कुछ ऐसे दिखेगी। और अब आप अपने बच्चों की पुरानी बुक्स की कटिंग, मैगजीन की कटिंग, जो भी पैटर्न आपको अच्छे लगते हैं वो इनके ऊपर फेविकॉल की हेल्प से चिपका दीजिए। जब ये अच्छे से चिपक जाएँ, सूख जाएँ, उसके बाद ब्लैक एक्रिलिक कलर से जो भी चीज़ आप लिखना चाहते हैं वो लिख दीजिए। बचे हुए पैटर्न के ऊपर भी आप आउटलाइन बना सकते हैं, जिससे इसकी ब्यूटी और ज़्यादा इनहेंस हो जाएगी। और ये चीज़ें जैसे ही सूखें, किसी भी कलर से पोल्का डॉट्स बना दीजिए, जिससे इसका लुक और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। और सारी चीज़ें सूखने के बाद वार्निश अप्लाई कर दीजिए। अब आपकी प्लेट एकदम तैयार है कहीं भी डेकोरेट होने के लिए।